Hello friends, Aashi stitching में आपका स्वागत है। आज मैं बेल्ट ब्लाउज की मैं ड्राफ्टिंग बताऊंगी। तो ये देखिए, यहाँ मैं ऐसे दो बॉक्स में बनाई हूँ। तो जैसे ब्लाउज का दो पार्ट रहता है अपना, फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट। तो कभी भी अब जब ब्लाउज की कटिंग करते हैं तो बैक पार्ट की लंबाई हम थोड़ा सा छोटा कटिंग करते हैं और फ्रंट पार्ट की लंबाई हम थोड़ा सा बड़ा लेते हैं। तो इसीलिए मैं यहाँ दो बॉक्स बनाई हूँ, एक छोटा है और एक बड़ा है। तो दोनों पार्ट की कटिंग को कैसे करते हैं ये मैं आपको बताऊंगी। और इसी बॉक्स में मैं जैसे सेम कपड़े पर हम कटिंग करते हैं वैसे ही मैं समझाऊंगी। तो यहाँ देखिए, सबसे ऊपर मैं लिखी हूँ बेल्ट ब्लाउज ड्राफ्टिंग और ब्लाउज बैक पार्ट। देखिए, यहाँ मैं ब्लाउज का बैक पार्ट की कटिंग करने के लिए मैं बताऊंगी और यहाँ मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग बताऊंगी। तो ये जो बॉक्स है ये थोड़ा सा छोटा है, यानी कि जब हम ब्लाउज की कटिंग करते हैं तो जो अपना बैक पार्ट होता है, ब्लाउज का बैक पार्ट, उसको हम थोड़ा सा छोटा रखते हैं। छोटा का मतलब यानी कि जितना हमको तैयार लंबाई लेना होता है उससे हम वन इंच एक्स्ट्रा या फिर हाफ इंच एक्स्ट्रा, जितना भी हम सिलाई के हिसाब से हम एक्स्ट्रा लेते हैं उतना लेकर और फिर हम लंबाई का निशान लगाते हैं। तो यहाँ मान लीजिए मैं लंबाई का निशान मैं 14 इंच पर मैं लगा रही हूँ। ये जो मेरा कपड़ा है ये 14 इंच इसकी लंबाई है, ठीक है, ये 14 इंच इसकी लंबाई है। और अब यहाँ हम ये जो फोल्ड वाला साइड है यहाँ से हम नेक का निशान लगाएंगे। एक साइड फोल्ड वाला साइड रहता है और दूसरे वाले साइड ओपन वाला साइड रहता है। तो फोल्ड वाले साइड के तरफ से हम नेक की निशान लगाते हैं। तो यहाँ देखिए, यहाँ मैं नेक की निशान मैं लगा रही हूँ। जैसे मान लीजिए 36 साइज के हिसाब से हम नेक की चौड़ाई मैं ले रही हूँ 2.5 इंच, ठीक है। यहाँ मान के चलिए ये मेरा है 2.5 इंच, ये हो गया। अब यहाँ से हमको नेक की लंबाई का निशान लगाना होता है। तो नेक की लंबाई बैक पार्ट तो हम अपने अनुसार लगाते हैं, कोई ज़्यादा बड़ा पहनता है, डीप पहनता है तो 10 इंच या 11 इंच लेता है, या फिर ज़्यादातर 8 इंच या 9 इंच का ही हम लंबाई रखते हैं ब्लाउज का जो बैक पार्ट होता है उसके लिए। तो यहाँ मान के चलिए ये मैं यहाँ 8 इंच का मैं निशान लगा रही हूँ, ठीक है। अब हम इस निशान को ऐसे हम मिला लेते हैं, इस तरह से देखिए एक बॉक्स तैयार कर लेते हैं और यहाँ हम राउंड शेप देते हैं, या फिर जो आप डिजाइन बनाना चाहते हैं उस तरह का आप शेप देके यहाँ कटिंग करते हैं। फिर इसके बाद से हम यहाँ से हम यहाँ तक हम शोल्डर का निशान लगाते हैं। तो शोल्डर देखिए 36 साइज के हिसाब से मैं यहाँ शोल्डर ले रही हूँ 5.5 इंच, ठीक है। ये मान लीजिए मेरा 5.5 इंच का निशान है।
देखिए यहाँ मैं शोल्डर का निशान लगा ली हूँ। शोल्डर का निशान देखिए, हम अगर किसी के बॉडी को अगर नाप के हम निशान लगा रहे हैं तो उसके लिए देखिए हम जितना भी शोल्डर रहता है उसका हम हाफ लेते हैं और हाफ लेने के बाद ये जो नेक हम रखते हैं वो नेक जितना ही डीप रखते हैं उस हिसाब से हम यहाँ माइनस करते जाते हैं। ठीक है, अगर मान लीजिए शोल्डर नापने पर अगर आ रहा है 15 इंच तो 15 का हाफ आएगा 7.5 इंच। तो अगर हम यहाँ नेक की लंबाई 10 इंच ले रहे हैं तो यहाँ हम सीधे 2 इंच हम माइनस करते हैं। ठीक है, तो यहाँ मैं 36 साइज के हिसाब से मैं यहाँ शोल्डर ली हूँ 5.5 इंच। यहाँ देखिए यहाँ मैं 36 साइज में लिख दे रही हूँ। ठीक है, अब यहाँ से हमको आर्म होल की लंबाई का निशान होता है लगाना होता है, तो आर्म होल की लंबाई मैं ले रही हूँ 6 इंच। इस तरह से देखिए ये मैं ले ली हूँ 6 इंच। अब यहाँ से हम चेस्ट का निशान लगाते हैं, तो चेस्ट यहाँ 36 है तो 36 का हम चौथा भाग लेंगे और उसमें हम डेढ़ इंच प्लस करते हैं सिलाई के लिए, जो हम अंदर के साइड जो हम कपड़ा रखते हैं उसके लिए मैं 1.5 इंच मैं एक्स्ट्रा ले रही हूँ। आप उससे भी ज़्यादा ले सकते हैं, 2 इंच भी आप रख सकते हैं। तो 36 का चौथा भाग आएगा 9 इंच और उसमें जब हम डेढ़ इंच प्लस करेंगे तो 10.5 इंच आएगा। तो देखिए यहाँ 10.5 इंच मान के मैं यहाँ निशान लगा ली हूँ। ये जो मेरा कपड़ा है इतना एक्स्ट्रा जा रहा है। ठीक है, अब हम यहाँ से हम आर्म होल की गहराई का निशान लगाते हैं। तो आर्म होल की गहराई यहाँ से बैक पार्ट के लिए डेढ़ इंच का रखते हैं। ठीक है, ऐसे हम डेढ़ इंच कॉर्नर से हम डेढ़ इंच पर हम निशान लगा के और फिर हम आर्म होल की गहराई का हम निशान लगाते हैं। ठीक है, इस तरह से यहाँ भी मैं नेक की गोलाई भी मैं दे दे रही हूँ। देखिए ऐसे ये हो गया। अब यहाँ से हम कमर का निशान लगाते हैं, तो कमर मान लीजिए 32 है तो उसका चौथा भाग आएगा 8 इंच और यहाँ भी हम 2 इंच या 1.5 इंच हम सिलाई के लिए रखते हैं। जितना ऊपर रखे हैं उतना ही हम नीचे रखेंगे, उसके हिसाब से हम यहाँ निशान लगा लेते हैं और फिर इन दोनों निशानों को हम मिला लेते हैं। ठीक है, ये जो एक्स्ट्रा है उसको भी ऐसे। तो ये हो गया हमारा बैक पार्ट। यहाँ से हम शोल्डर भी हाफ इंच हम डाउन करते हैं। जब हम डीप गला रखते हैं तो शोल्डर डाउन करना पड़ता है, नहीं तो फिर वो शोल्डर गिरने लगता है। ऐसे हम शोल्डर को हम हाफ इंच डाउन कर देंगे। और एक निशान मैं यहाँ बना रही हूँ जो कि हम टक्स लगाते हैं। तो ये टक्स लगाते हैं, देखिए उसका निशान मैं कैसे बता रही हूँ। ये जो अपना शोल्डर होता है, शोल्डर के बीच सेंटर से हम उसको कपड़े को हम फोल्ड करते हैं।
यहाँ मैं फोल्ड नहीं कर रही हूँ, तो यहाँ मैं ऐसे देखिए, यहाँ मैं नाप कर मैं बता रही हूँ। ये जो अपना नेक की चौड़ाई का निशान है और शोल्डर का निशान है, दोनों के बीच सेंटर से हम निशान लगा लेंगे लगा लेंगे। यहाँ देखिए, यहाँ 2.5 इंच आ रहा है, तो उस हिसाब से देखिए यहाँ मैं सेंटर में एक मैं निशान बना रही हूँ और यहाँ से टक्स का निशान 4 इंच रखते हैं। अगर आपका ब्लाउज छोटा है तो थोड़ा सा छोटा भी कर सकते हैं, या बड़ा है तो थोड़ा सा लंबाई इसका बड़ा भी कर सकते हैं। तो ये हो गया बैक पार्ट के टक्स का निशान, ठीक है। सेम ऐसे ही निशान कपड़े पर लगाना है। अब ये बैक पार्ट रेडी हो गया है, इसी निशान पे हम कटिंग कर लेंगे। अब यहाँ मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग बताऊंगी। तो फ्रंट पार्ट की देखिए, ये जो आ, कपड़े की जो मैं लंबाई रखी हूँ, ये बैक पार्ट से मैं वन इंच एक्स्ट्रा ली हूँ। ये जो मेरा बॉक्स है ये वन इंच एक्स्ट्रा है और चौड़ाई भी मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखी हूँ, क्योंकि यहाँ जब हम फोर टक्स लगाते हैं तो कपड़े का खिंचाव पड़ता है, तो ये थोड़ा सा चौड़ाई भी ज़्यादा लेना चाहिए इसका और लंबाई भी। तो यहाँ मैं देखिए लंबाई भी थोड़ा सा ज़्यादा रखी हूँ और चौड़ाई भी। अब मैं यहाँ निशान लगाने के लिए बता रही हूँ। देखिए यहाँ भी हम नेक की चौड़ाई हम सेम रखेंगे, जितना हम बैक पार्ट में रखे हैं उतना ही रखेंगे और शोल्डर भी हमको सेम ही रखना है, ठीक। नेक की चौड़ाई और शोल्डर हमको सेम लेना है और आर्म होल भी हमको सेम रखना है, जितना बैक पार्ट में रखे हैं उतना ही हमको फ्रंट पार्ट के लिए भी आर्म होल की लंबाई रखना है। और नेक की लंबाई आप अपने अनुसार रख सकते हैं, जितना नेक की लंबाई हम बैक पार्ट के लिए रखते हैं उससे हम छोटा रखते हैं फ्रंट पार्ट के लिए, ठीक है। यहाँ मैं फ्रंट पार्ट की भी लंबाई देखिए ऐसे रख रही हूँ और ऐसे बॉक्स बना लेना है और यहाँ भी गोलाई का शेप देना है। ये देखिए इस तरह से। और यहाँ चेस्ट का निशान लगाना है, तो जितना निशान बैक पार्ट में लगा है उससे हम हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ मान लीजिए यहाँ नाइन इंच उसका चौथा भाग आ रहा था और उसमें 1.5 इंच प्लस करके 10.5 इंच का निशान लगाए थे यहाँ से नापकर, तो इसमें हम 11 इंच का निशान लगाएंगे, ठीक है। इसमें हम 11 इंच का निशान लगा लेंगे। और इसमें देखिए जो हम आर्म होल की गहराई जो लेते हैं ऐसे राउंड शेप देने के लिए, यहाँ 1.5 इंच था, ये देखिए यहाँ 1.5 इंच था और यहाँ हम रखेंगे 1 इंच, यहाँ सिर्फ हमको 1 इंच रखना है, ठीक है। 1 इंच रखेंगे, यहाँ हम थोड़ा सा कम लेते हैं और फिर इसको हम ऐसे राउंड शेप में हम मिलाएंगे।
इस तरह से। अब यहाँ से नीचे कमर का भी निशान हम सेम लगाएंगे। कमर का निशान हम सेम जितना बैक पार्ट में लगाए हैं उतना लगाकर हाफ इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे इस तरह से देखिए। और फिर दोनों निशानों को हमको मिला लेना है ऐसे। ये हो गया। अब यहां भी हम शोल्डर को डाउन करेंगे, हाफ इंच शोल्डर डाउन हम फ्रंट पार्ट में भी कर लेंगे। और यहाँ हमको टक्स का निशान लगाना है और ये बेल्ट ब्लाउज है तो सबसे पहले मैं यहाँ बेल्ट की कटिंग करना बताऊंगी, उसके बाद से मैं टक्स का निशान बताऊंगी। तो ये देखिए, बेल्ट की जब हम कटिंग करते हैं तो नीचे से हम यहाँ नीचे वाला जो ये लंबाई जहाँ खत्म हुई है यहाँ से हम ऊपर के साइड हम फोर इंच का निशान लगाते हैं। ठीक है, यहाँ से फोर इंच का निशान लगाते हैं। यहाँ से हमको फोर इंच का निशान लगाना है और यहाँ कमर के साइड से हमको 2.5 इंच का निशान लगाना है, यानी कि ढाई इंच का। ठीक है, इस तरह से। और ये निशान लगाने के बाद देखिए यहाँ हम हल्का सा ऐसे राउंड शेप में इसको हम मिलाएंगे। ठीक है, यहाँ से हम हल्का सा ऐसे राउंड शेप में इसको हम मिला लेंगे इस तरह से। देखिए ऐसे ये हल्का सा हम यहाँ से राउंड शेप में मिला लेंगे। और ये बेल्ट हो गया, तो बेल्ट की हम कटिंग करके फिर हम टक्स का निशान लगाते हैं। तो ये बेल्ट हो गया। अब इसके बाद से देखिए मैं टक्स का निशान लगाना मैं बता रही हूँ। यहां से हम फोर इंच का निशान लगाते हैं टक्स के लिए। ये जहां से हम हुक पट्टी और आई पट्टी रखते हैं वहां से हम फोर इंच का निशान लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से। देखिएगा ये शोल्डर के बीच सेंटर में आना चाहिए। तो ये फोर इंच का निशान मान लीजिए मैं यहाँ लगा ली और लंबाई से मैं 2.5 इंच का मैं निशान लगा रही हूँ। ये देखिए इस तरह से ये एक टक्स हो गया, अपना बीच वाला टक्स ये हो गया। अब यहाँ का टक्स लगाना है तो यहाँ का टक्स देखिए यहाँ नेक के पास से हम लगाते हैं तो नेक के पास से हम थ्री इंच लेते हैं, यहाँ ऊपर से थ्री इंच लेते हैं और यहाँ से थ्री इंच लेने के बाद हम इसकी चौड़ाई भी हम थ्री इंच ही रखते हैं इस तरह से। देखिए ये चौड़ाई भी हम थ्री इंच रखते हैं और नेक के पास से लंबाई भी हम थ्री इंच ही रखे हैं। अब इसके बाद से देखिए ये जो दो टक्स लगता है इसके बीच की दूरी को हम नापते हैं ऐसे, और जितनी दूरी आ रही है उतना ही दूरी हम एक निशान और यहाँ बना लेंगे इस तरह से देखिए। और फिर यहाँ से हम यहाँ कमर के साइड हम तिरछे में इसको मिला लेते हैं ऐसे देखिए, ठीक है। अब फिर से हम इतना ही दूरी हम यहाँ भी एक लगाएंगे और फिर इसको हम आर्म होल के पास से हम मिला लेते हैं, ठीक है। इस तरह से हम आर्म होल के पास से इसको हम मिला लेते हैं। तो ये चार टक्स हो गया। इन चारों टक्सों की दूरी एक बराबर होनी चाहिए तो ये टक्स सही बनता है। तो ऐसे ही हम बैक फ्रंट पार्ट की कटिंग करते हैं बेल्ट ब्लाउज की। पहले हम बेल्ट की कटिंग कर लेते हैं, फिर हम साइड से जिस निशान जैसे निशान बनाए हैं उस निशान पे हम कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ मैं ये जो बैक पार्ट की आर्म होल की मैं गहराई लगाई हूँ ये है वन इंच, ठीक है। गला में रखी हूँ, नेक रखी हूँ 2.5 इंच, आर्म होल है 5.5 इंच, ठीक है। ब्लाउज की टोटल लंबाई मैं फ्रंट पार्ट के लिए रखी हूँ 15 इंच और बैक पार्ट के लिए मैं रखी हूँ 14.5 इंच, 14 इंच। बैक पार्ट की लंबाई है 14 इंच और फ्रंट पार्ट की लंबाई है 15 इंच। नेक की लंबाई और शोल्डर की लंब नेक की चौड़ाई और शोल्डर की चौड़ाई मैं सेम ली हूँ, तो यहाँ भी मैं नेक की चौड़ाई में ली हूँ 2.5 इंच और आर्म शोल्डर की चौड़ाई है 5.5 इंच। आर्म होल की लंबाई है 6 इंच। इस तरह से देखिए ये है 6 इंच और नेक आप अपने हिसाब से बनाइएगा। तो ये है आज का मेरा video Belt Blouse Ki Drafting. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.